नमस्ते बच्चो मैं राकेश पुनिया आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल अच्छे सिक्ष्या ओफिसियल पे बच्चो जैसा कि आपको पता है फिजिक्स की क्लासे हमारे चैनल से निरंतर आपको मिल रही है आज हम बायलोजी भी स्टार्ट करवाने वाले हैं बायलोजी में सबसे पहले बच्चो हम बायलोजी की क्लासे आपको डेली आगे मिलती रहेंगी biology में सबसे पहले हम पढ़ेंगे बच्चो आज introduction of biology introduction of biology की biology होता क्या है देखिए बच्चो biology को हिंदी में कहते हैं जीव विज्ञान biology को हिंदी में क्या कहते हैं जीव विज्ञान कहते हैं क्या कहते हैं जीव विज्ञान कहते है biology एक branch है बच्चो science की science की एक साखा है क्या biology मुख्य रूप से science की तीन साखाएं है physics, chemistry और biology biology की मैं बात करूँ तो दो सब्दों के mail से बनी है बच्चो bio का mean यहाँ पे है living bio का mean क्या है living और logic का mean क्या है study logic का mean क्या है बच्चो study living मतलब जीवन और study का mean अध्यन करना study का mean क्या है अध्यन करना जीवित प्राणियों का अध्यन करना क्या कहलाता है biology कहलाता है study of the living beings are called the biology वो प्राणी जो respiration करते है जिन में सव्शन कृया होती है उनका अध्यन किस ब्राच में किया जाता है biology में उनका अध्यन किस ब्राच में किया जाता है उन biology में किया जाता है बच्चो यहां से आपसे पूछ लिया जाए कि biology जो है वो किस भासा से लिया गया शब्द है तो आपका उत्तर होगा ग्रीक आपका अंस्वर क्या होगा ग्रीक ग्रीक भाशा से लिया गया शब्द है ब बायलोजी के पिता कोन है, बायलोजी के जनक कोन है, जीव विग्यान के जनक कोन है, तो आपका उत्तर क्या होगा, एरिस्टोटे, एरिस्टोटल, अरस्तु, अरस्तु को क्या कहा जाता है, बायलोजी का जनक कहा जाता है, जीव विग्यान का जनक किसे कहा जाता है, तो आपक लेमारक और ट्रेनेस वेयर ट्रेने वेयर्स ट्रेने वेयर्स और लेमारक ने क्या किया था सबसे पहले बायलोजी सब्द का यूज किया था इस्तेमाल किया था उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों देखें जिस तरीके से साइंस की तीन मुख्य ब्रांचे हैं इसी तरीके से होसे की ब्रांचें हो ती हैं साखाएं होती है तो बरच बाइयलोजी MAKK ultimate ब्रांचें, managing कितनी कितनी मुख्य साखा में हैं तो हम ordinistic क्लेज बांगे बोटनी पहली जू लोजी और दूसरी कौन सी है बोटनी जू लोजी देखिए दो सब्द को मेल से बनी है जू और दूसरा है लोजी जू का मीन यहां पर क्या है एनिमल जू का मतलब क्या है बच्चो एनिमल और लोजी का मतलब क्या है यहां पर स्टडी एनिमल्स यानि कि ज भिन परकार के अनिमल्स की स्टेडी करना क्या कहलाता है जूलोजी कहलाता है जन्तू विज्ञान कहते है जूलोजी को हिंदी में अब देखिए बच्चो बात करते है एरिस्टोटल की हम बात कर रहे थे एरिस्टोटल की बात कर रहे थे कि Aristotle जो है वो कोन है Biology के जनक है biology के क्या है능 जनक है तो Aristotle ने सबसे पहले एक बुख लिखी और उस बुख का नाम था Historia Animalia Historia Animalia Historia Animalia नामक बुख लिखी किस ने अरस्तू ने और इस बुख के अधार पे क्या अरस्टू ने अध्यन किया किसका जन्तुओं का 500 से 1000 अलग अलग परकार के अनिमल्स का क्या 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 स्टडी किया उन पे स्टडी की किसने एरिस्टोटल ने तो स्टडी के उसने चरन बनाए एरिस्टोटल ने क्या का स्टडी के अलग अलग क्या बनाए चरन बनाए अलग अलग क्षेज में उनका अध्यान किया सबसे पहले उन्हों ने जो अध्यान किया जंतुं और अधियन करना किया कहलाता है एकारी की मॉर्फोलोजी में दूसरा है एनाटोमी दूसरा क्या है आपका एनाटोमी एनाटोमी में क्या किया जाता है आंत्रिक सरंचना का अध्यन आंत्रिक आंत्रिक सरंचना का अध्यन एनिमल्स की जो आंत्रिक सरंचना है internal जो portion है animal का भारी तो हमने कर लिया अध्यन किसमे किया जाता है morphology में किसने का Aristotle ने जो अध्यन किया anatomy में जो animals हैं उनके inside का body के inside का अध्यन किया जाता है feelings का अध्यन नहीं किया जाता है inside अध्यन ये किया जाता है कि उसका blood कैसा है कितने organs हैं कितने bones हैं इन चीजों का अध्यन करना क्या कहलाता है anatomy और तीसरा जो point है वो क्या है physiology तीसरा हमारा क्या है physiology एकारी की एकारी की थो हमने पढ़ लिया यहां पर यह कारी की कारी की अब देखिए हम पढ़ रहे थे कि उसके अंदर organs कितने हैं इसमें हम क्या पढ़ेंगे और फिजियोलोजी में हम क्या पढ़ेंगे कि महीन और खुर किस तरीके से और कुरे यह कि मुस तरीके होता है यह किसमें पढ़ा जाता है। फिजियोलोजी में किस divas अब इतना बड़ा योगदान एश्टोनेयने दिया और लिए जुलोजी के लिए तो इनको קुछ वार्ड दिया गया क्या वार्ड दिया गया एरिस्टोटे को कहा गया क्या फादर ओफ जूलोजी क्या कहा गया जूलोजी का पिता क्या कहा गया जूलोजी का जनक जनतू विग्यान का जनक भी किसे कहा गया एरिस्टोटल को कहा गया जी विग्यान का जनक भी अभी आप कहेंगे के सर जी विग्यान का जनक भी कौन अरस्तू और जन्तू विग्यान का जनक भी कौन बच्चो अरस्तू अब आप देखिए बात करते हैं दूसरे चरण की बोटनी के बारे में बात करते हैं यहां से नहीं यहां पर क्या है study of the plants study of plants पाधपों का अध्यन हिन्दी में कहेंगे कि पाधपों का अध्यन कि किसमें किया जाता है बोटनी में बोटनी को लींगे बच्छों बनस्पती विज्यान क्या कहेंगे वनस्पती विज्ञान वनस्पती विज्ञान तो वनस्पती विज्ञान में क्या किया जाता है पादपों का अध्यन किया जाता है पोधों का अध्यन किया जाता है अलग-लग परकार के जो प्लांट्स है उनका अध्यन किस ब्रांच में किया जाता है बोटनी में किया जाता है अब बात करते एक साइंटिस्ट आये बच्चो थ्रियो फैस्टस एक साइंटिस्ट आये थ्रियो फैस्टस थ्रियो फैस्टस थ्रियो फैस्टस थ्रियो फैस्टस थ्रियो फैस्टस ने एक बुक लिखी बच्चो थ्रियो फैस्टस ने एक बुक लि फिस्टोरिया प्लांटेरम थ्रियो फेस्टस ने एक बुक लिखी हिस्टोरिया प्लांटेरम और इस बुक में थ्रियो फेस्टस ने क्या किया 500 से हजार पादपों का क्या किया बच्चो अध्यन किया अलग अलग परजाती के 500 से अजहार जो पोदें हैं पादप है उनका क्या किया अध्यन किया और इसी तरीके से ये प्रोसेस उसने अपनाया मौरφόलोजी में पादप के भारी स्ट्रेक्चर का अध्यन किया उसके बाद एनाटोमी में पादप की जो आंतरिक सरंचना थी उसके इनबिल्ट जो फंक्शन थे उनका अध्यन किया और उसके बाद फिजियोलोजी में पादपों के पूरे के पूरे फंक्शन की किस तरीके से वो वरक करता है किस तरीके से रेस्पायर करते है किस तरीके से बोजन को डाइज करते है किस तरीके से उनकी सेल जो है वो वरक करती है ये सारा का सारा किस में पढ़ा बोटनी की बोटनी के अंदर उन्होंने पढ़ा कि ब्राच में फिजियोलोजी में किस ब्राच में फिजियोलोजी में तो यहां से पूछा जाए कि फादर ओफ बोटनी की बोटनी का जनक किसे कहा जाता है या वनस्पती विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है तो आपका उत्तर क्या होगा बच्चो थ्रियोफेस्टस थ्रियोफ प्रेस्टस ने कौन सी लिखी हिस्टोरिया प्लांटेरम और इस इस्टोरिया प्लांटेरम में इन्होंने अध्यन किया कितने पात्पों का 500-1000 पात्पों का और इधर हिस्टोरिया एनी मालिया नामक की बुक लिखी किसने एरिस्टोटल ने और एरिस्टोटल ने अध्यन किय पानसो से अजहार जंतुओं का बच्चो तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया पूरी की पूरी बाइलोजी में जो दो प्रांचे थी जोलोजी और बोटनी उनका अलग-अलग तरीके से क्या किया उन्होंने अध्यन किया क्या किया अध्यन किया अब biology में आगे basic units की बात करेंगे characteristic of biology की अगर हम बात करेंगे तो उसमें सबसे पहले जानेंगे base point को की starting कहां से होती है cell से कहां से होती कोसी का से की भाई कोई चीज हम बनाएं जिस तरीके से मकान बना रहे हैं की basic unit कोन सी है सबसे पहले हम नीचे नीन से start करते हैं पहली int neem में रखेंगे ना तभी वो पूरा धाचा बनके खड़ा होगा इसी तरीके से body को चलाने के लिए इसी तरीके से पूरी की body जो है चाहे animal की बात करें चाहे plant की बात करें चाहे human beings की बात करें पहली जो structural और functional unit है पहली जो structural और functional unit है कारियात्मक और सरंचनात्मक जो इकाई है वो कौन सी है cell है तो इससे अगली class में हम जानेंगे cell के बारे में कि cell क्या होती है और किस तरीके से cell के माधियम से आगे आगे बढ़ते पूरे functional तक हम पहुँचेंगे और पूरा study करेंगे जुलोजी और बोटनी का और आज की class में इतना ही बच्चों हसते रहिए मुश्कुराते रहिए खुश रहिए जै हिंद जै भारत